हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नए वीडियो में। बात करने वाले हैं Mukhyamantri kanya Utthan Yojana ग्रेजुएशन पास पचास हजार रुपए के लिए जो ऑनलाइन हो रहे हैं उसको लेकर आप सभी के मन में काफी सारे क्वेश्चन से काफी सारे डाउट्स हैं और ये रियल problem है। आप लोग जरूर ये problem फेस कर रहे होंगे। काफी सारे बच्चों ने कमेंट करके पूछा हुआ है, तो उसी जो है प्रॉब्लम्स को हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। उसका सोल्यूशन क्या है हम आपको एग्जैक्ट बताने वाले हैं। तो जो सबसे पहला problem आ रहा है कि not a valid student, जब आप अपना roll number, marksheet number, father name ये सब लिख के जब आप सर्च कर रहे हैं तो कैंडिडेट्स का नाम नहीं शो हो रहा है, लिस्ट में नाम रहते हुए भी वहां पे शो नहीं हो रहा है, तो उस केस में आपको क्या करना होगा और कैसे आप जो है सर्च करेंगे। इसके बाद से काफी सारे ऐसे बच्चे हैं जो marksheet number ढूंढने में उनको problem हो रही है। जैसे अलग अलग यूनिवर्सिटी का अलग अलग मार्कशीट होता है, तो आप किस प्रकार से मार्कशीट को जो है सर्च करेंगे। मेरे पास जो है तीन एग्जांपल के तौर पे मार्कशीट है, जे पी यू का है और भी दो तीन यूनिवर्सिटी का है, जो मैं आपको एक एग्जैक्ट जो है गाइडलाइंस बताऊंगा किस प्रकार से अपना marksheet number को ढूंढ सकते हैं मार्कशीट सर्टिफिकेट से देखकर। इसके बाद से किसी किसी स्टूडेंट जो है पात्र है लेकिन उनका लिस्ट में ही नाम नहीं है, तो वो जो है क्या करेंगे, फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है वो क्या रखा गया है इसकी भी जानकारी बताएंगे। साथ ही साथ तीन चार ऐसे यूनिवर्सिटी हैं जिनका जो है लिस्ट में नाम ही नहीं है, तो वो क्या करेंगे, उनके लिए क्या ऑप्शंस हैं, तो ये सारे जो है हम आपको problem का सॉल्यूशन इस वीडियो में बताने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको ये कवर कर लेते हैं कि not a valid student ये लिख रहा है, इसका क्या सॉल्यूशन है। देखिए फ्रेंड्स, जब यहाँ पे आप जो है अप्लाई वाले पे क्लिक कर रहे हैं रजिस्ट्रेशन पे, तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन आप कर पा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जब आप आ रहे हैं ना रिपोर्ट वाले सेक्शन में, और यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे लिस्ट ऑफ एलिजिबल स्टूडेंट, तो यहाँ पे तो आपका नाम आ रहा है, नाम शो हो रहा है, इजीली जो है अपना देख पा रहे हैं कि ये मेरा नाम है, सब चीज सही है। लेकिन जब आप यहाँ पे जो है डिक्लेयर करके और फॉर्म को आप कंटिन्यू कर रहे हैं और यहाँ पे आप जो है अपना यूनिवर्सिटी नेम चूज कर ले रहे हैं, फिर यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन नंबर या इनरोलमेंट नंबर दोनों में से कोई आप लिख रहे हैं, marksheet number लिख रहे हैं, फादर नेम लिख रहे हैं और गेट डिटेल्स पे क्लिक कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे इस प्रकार से प्लीज इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह, मतलब ऐसे एरर आ रहा है, not a valid student ऐसे करके लिख के आ रहा है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है फ्रेंड्स? देखिए, या तो आप marksheet number गलत डाल रहे होंगे या तो रजिस्ट्रेशन नंबर गलत डाल रहे होंगे, कोई तो मिसमैच हो रहा होगा जो आपका यहाँ पे डिटेल्स नहीं आ रहा होगा। अगर सब चीज डालने के बावजूद भी नहीं आ रहा है तो समझ लीजिए कि आपका जो है कहीं ना कहीं problem है नाम में या रजिस्ट्रेशन नंबर में या marksheet number में या रोल नंबर में। ये चीज आपको क्या करना होगा, अगर ऐसा problem आ रहा है, मतलब सब चीज सही डालने के बावजूद भी आपका गेट डिटेल्स पे क्लिक करने पर नाम नहीं आ रहा है, डाटा फैच नहीं हो रहा है, तो उस केस में फ्रेंड्स आपको जो मेल करना होगा। मेल किसको करेंगे, तो यहाँ पे देखिए इन्होंने एक मेल आईडी दिया हुआ है। इसमें क्या करेंगे ना, आप मेल बनाएंगे, लिखेंगे कि सर मैं एलिजिबल हूं बट मेरा डिटेल्स शो नहीं हो रहा है, और वहां पे अपनी मार्कशीट की जानकारी और अपना नाम अच्छे से लिखेंगे, कॉन्टेक्ट डिटेल्स अच्छे से लिखेंगे और marksheet आधार कार्ड जो है उसका स्कैन करके आप उसके साथ अटैच करके मेल करेंगे। अगर इसके बावजूद भी ठीक नहीं हो रहा है तो यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है please contact university if candidates name auto populated is wrong, यानी ऑटोमेटिक जो पॉपुलेट होके यहाँ पे नाम आ रहा है अगर वो रॉन्ग आ रहा है या नहीं आ रहा है तो उस केस में आप जो अपने यूनिवर्सिटी से कॉन्टेक्ट करेंगे। तो इसका यही समाधान है। अब बात आती है कि marksheet number कैसे निकालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे जो है दो तीन यूनिवर्सिटी का मैंने यहाँ पे जो है मार्कशीट मेरे पास है, जो कि मैंने काफी सारे चीजों को कॉन्फिडेंशियल जो चीजें उसको मैंने हाइड किया हुआ है। थोड़ा सा आप मेरे साथ कोऑपरेट करेंगे समझने में, ताकि मैं आसानी से समझा सकूं आप लोगों को कि कहां पे क्या चीज है और आप इजीली फॉर्म को अप्लाई कर सके। यहाँ पे देखिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है, तो रजिस्ट्रेशन नंबर तो आप इजीली निकाल रहे हैं, लेकिन marksheet number में आपको problem हो रही है। यहाँ पे रोल नंबर दिया हुआ है, marksheet number में देखिए यहाँ पे आपको ओरिजिनल जहां लिखा हुआ है ना, ये आपका जो है मार्कशीट का नंबर है जो कि आपको यहाँ पे देखना होगा। ये वाला नंबर जो है आपको डालना है, जैसे जैसे लिखा रहता है ए एस स्लैश जो भी नंबर है स्लैश दो हजार बीस बाईस जो भी है लिखेंगे तो ये आपका marksheet number होगा। अगर सपोज marksheet number में ये नहीं ले रहा है उस केस में आप यहाँ नीचे आएंगे, बारकोड के जस्ट बगल में ना यहाँ पे marksheet number भी रहता है कभी कभी, तो कभी कभी ये भी आप यहाँ पे ट्राई करेंगे तो आप अल्टरनेट दे देकर जो है ना ट्राई कर सकते हैं। तो ये जो है आपको marksheet number है जे पी यू का। अगर हम देखें दूसरे यूनिवर्सिटी का, तो ये देखिए ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय का है, यहाँ पे देखिए marksheet number दिया हुआ देख रहे हैं ना, बारकोड के जस्ट नीचे यहाँ पे आपका marksheet number है मिथिला यूनिवर्सिटी का, और रोल नंबर यहाँ पे आपको दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन नंबर देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है, देख रहे हैं ना। अब हम देख लेते हैं एक और यूनिवर्सिटी है उसका एग्जाम्पल। तो देखिए ये जो है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी जो बी आर यूनिवर्सिटी है उसका क्या है, तो देखिए इसका जो है यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो है ये marksheet number है, देखिए यहाँ पे देख रहे हैं ना, तो ये आपका marksheet number है, एम एस नंबर यहाँ लिखा हुआ है, ये marksheet number है, यहीं पे रोल नंबर दिया हुआ है, यहीं पर रजिस्ट्रेशन नंबर भी दिया हुआ है। तो आप इस प्रकार से marksheet number को ढूंढ सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान है। अब अलग अलग यूनिवर्सिटी का अलग अलग होता है तो आप क्रॉस चेक कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे जब आप लिस्ट चेक कर रहे हैं ना तो वहां पे आपका इनरोलमेंट नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर तो आ जा रहा है, वो कंफर्म हो जा रहा है, लेकिन बात आ रही है मार्कशीट की, तो marksheet number आप क्रॉस चेक करेंगे, जितने भी नंबर है मार्कशीट पे डाल डाल के, और डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। इसके बावजूद भी नहीं आ रहा तो मैंने बताया मेल करिए या यूनिवर्सिटी से कॉन्टेक्ट करिए। अब बात आती है फ्रेंड्स की लिस्ट में नाम ही नहीं है, वो लोग क्या करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स लिस्ट में नाम नहीं है ना, तो इसका भी सेम प्रोसेस है। आप जो है इस मेल आईडी पे उनको मेल करिए और अपनी जो है problem को बताइए कि मेरा लिस्ट में नाम नहीं है, मैं एलिजिबल हूँ, इतना ईयर में मैंने पास करा हुआ है ग्रेजुएशन, इस यूनिवर्सिटी से हमारा मार्कशीट है, ये हमारा आधार कार्ड है, तो वो शायद आपको जो है लिस्ट में नाम डाल देंगे। सबसे बड़ी बात आ रही है फ्रेंड्स जो है कॉलेज यूनिवर्सिटी का नाम नहीं शो हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स काफी सारे ऐसी यूनिवर्सिटी जैसे कि इग्नू का देखिए, IGNOU can't register now since their respective university have not uploaded complete result. देखिए कई सारे यूनिवर्सिटी का जो है Result पेंडिंग है। अभी यहाँ पे जो है आ रहा था एक दो और यूनिवर्सिटी का नाम, आरा का आ रहा था और एक दो यूनिवर्सिटी का नाम आ रहा था, लेकिन अब जो है वो ठीक हो गया है उन यूनिवर्सिटी का। देखिए यहाँ पे उनका नाम हट गया है क्योंकि उनका जो है Result जो है अपलोड हो गया है वेबसाइट पे। जब तक यूनिवर्सिटी अपना पूरा Result अपलोड नहीं करेगा वेबसाइट पे तब तक यहाँ पे जो है डाटा वेरीफाई नहीं होगा और बच्चे लोग फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो अभी इग्नू का केवल बाकी रह गया है, बिहार में जितने भी यूनिवर्सिटी है उन सबका आ गया है, बस इग्नू का जो है यहाँ पे अभी बाकी है। यहाँ पे ऑलरेडी लिख के आ रहा था, अगर आप पढ़े होते आप लोग तो आपको पता चल जाता कि अभी जो उनका Result अपलोड नहीं है, जिसके वजह से जो है उनका लिस्ट नहीं आ रहा है। जिससे अपलोड हो जाएगा दो दिन चार दिन एक हफ्ता, अब डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी कितने दिन में अपलोड करती है, तो उनका भी रजिस्ट्रेशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, उनका भी लिस्ट में नाम शो होना स्टार्ट हो जाएगा जितने भी उस यूनिवर्सिटी से बच्चे पढ़ाई किए हुए हैं। अब बात आती है फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है वो क्या है। काफी सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा था लास्ट डेट सर बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स, फॉर्म भरने का कोई भी इसका लास्ट डेट नहीं है। आप जो है निश्चिंत होकर फॉर्म भरिए, बिल्कुल आपको घबराना नहीं है, आराम से फॉर्म को भरना है, सही से भरना है और आपके पैसे आसानी से आ जाए, क्योंकि पचास हजार रुपए का सवाल है फ्रेंड्स। आप फॉर्म को जो है अच्छे से भरिएगा, एक बार दो बार तीन बार अच्छे से मिला के भरिएगा। यहाँ पे कुछ प्रोसेस मैं आपको समझाता हूँ। जब आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं, ये पांच स्टेप्स दिए हुए हैं फॉर्म भरने का, लेकिन ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड और अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप का ऑप्शन नहीं दिखता है रजिस्ट्रेशन करते समय। तो कुछ दिन बाद जो है फ्रेंड्स आपको जब आप जो है जितना डिटेल्स यहाँ रजिस्ट्रेशन कर पा रहे हैं उतना आप फाइनल कर दीजिएगा। उसके बाद जो है आपको लॉग इन करने के लिए ऑप्शन आएंगे बाद में, तो उसको आपको वेट करना है और उसके बाद के फर्दर प्रोसेस आपको करनी है। फिलहाल फॉर्म भरने के लिए आपको अपना मार्कशीट, निवास प्रमाण पत्र, बैंक अकाउंट, आधार कार्ड, यही जो है डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे फॉर्म भरते समय। इसके अलावा कुछ भी जो है फॉर्म भरते समय नहीं लगेंगे और आप यहाँ पे पहले रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। बाकी की जो फर्दर प्रोसेस होगा वेरीफाई होने के बाद जब यूजर आईडी पासवर्ड आएगा तो यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा। तो मैं आपको अलग से सेकेंड वीडियो लाऊंगा कैसे आपको जो है अप्लाई करना है। अभी तो मैंने केवल रजिस्ट्रेशन करना है और रजिस्ट्रेशन ही हो रहा है अभी तक। बाकी फर्दर जानकारी आएगी तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। काफी सारे लोगों ने यह भी पूछा था कि क्या मैरिड कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकती है। जी हाँ, मैरिड कैंडिडेट्स भी फॉर्म को अप्लाई कर सकती है, उनका भी पैसा हंड्रेड टेन परसेंट आएगा। आप फॉर्म जरूर भरिए, लिस्ट में नाम चेक करिए, फॉर्म भरिए, आपका पैसा हंड्रेड परसेंट आना ही आना है। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको ये जानकारी समझ में आ गया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए D S helping forever. अगर आपको मेरे टेलीग्राम लिंक से जुड़ना है तो मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहां पे आप जो छोटी छोटी जानकारियों को साझा किया जाता है मेरे द्वारा, जो मैं वीडियो के माध्यम से नहीं बना पाता हूँ, वीडियो बनाने में काफी सारे समय लग जाते हैं, तो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए। वहां पे काफी सारे लोग जो है ज्वाइन हुए हैं और रेगुलर अपडेट लेते रहते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। जय हिंद।